नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है the business inside में। तो आज की business एंड startup news के बारे में बात करते हैं, तो बिना किसी देरी के आरंभ करते हैं। तो पहली खबर के साथ स्टार्ट करते हैं। Bajaj Auto लिमिटेड की इलेक्ट्रिकल व्हीकल चेतक, इसकी अब सेपरेटली कंपनी बना दी गई है जिसका नाम है चेतक टेक्नोलॉजी लिमिटेड। Now अब जितनी भी इलेक्ट्रिकल टू व्हीलर स्कूटी जितनी भी होंगी Bajaj Auto लिमिटेड की, वो अब चेतक टेक्नोलॉजी लिमिटेड के अंडर में आएंगे। एंड चेतक का अब एक सेपरेटली फोकस प्लांट बना दिया गया है अकुडी पुणे प्लांट के अंदर। ये वही बजाज का पुराना प्लांट है जहां पर 1972 में पुरानी चेतक बनाई गई थी। उसी प्लांट में फिर से चेतक का मैन्युफैक्चरिंग असेंबली चालू कर दिया गया है। देखते हैं कि अब चेतक का जो फ्यूचर है वो किस तरह डायरेक्शन में लेके जाता है एंड हम काफ़ी एक्साइटेड है चेतक टेक्नोलॉजी लिमिटेड को लेके। अब बात करते हैं क्रूड ऑयल से रिलेटेड। चाइना काफ़ी बड़ा इंपोर्टर है क्रूड ऑयल का एंड वहाँ पे फ्रेश कोविड रेस्ट्रिक्शंस लगा दिए गए हैं काफ़ी स्ट्रिक्टली एंड जिसकी वजह से ऑयल के जो प्राइसेस है फिर से फॉल हो गए हैं world wide. So I think ये जो क्रूड ऑयल का जो टॉपिक है अभी रिसेंटली काफ़ी ज़्यादा हॉट टॉपिक चल रहा है, काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर जो प्राइस है वो अप डाउन हो रहे हैं एंड I think जो प्राइस है वो फॉल हो रहा है तो कहीं ना कहीं हमारी जैसी कंट्रीज जो कि काफ़ी बड़े इंपोर्टर है क्रूड ऑयल के, उनको काफ़ी ज़्यादा इससे फ़ायदा होने वाला है। अब बात करते हैं फंड रेजिंग से। कुणाल शाह की कंपनी फिनटेक unicorn Cred ने अभी रेज किए हैं $140 million series F capital round के अंदर एंड जिस वैल्यूएशन पे उन्होंने रेज किए हैं वो है $6.4 बिलियन, जो कि काफ़ी अच्छी वैल्यूएशन निकल के आती है। एंड इस फंड रेजिंग में जो नए प्लेयर्स है वो है GIC and जो पुराने प्लेयर्स है उसमें से है एक बड़े प्लेयर टाइगर ग्लोबल। देखते हैं कि कुणाल शाह की जो ये फिनटेक कंपनी है क्रेड, वो आगे जाके कितनी सक्सेसफुल हो पाती है, because अभी तो काफ़ी ज़्यादा है उन्होंने कन्वीनियंस कर दिया है क्रेडिट कार्ड को पे करने में। एक ही प्लेटफॉर्म पे सारे क्रेडिट कार्ड आप अपलोड कर सकते हो, then बहुत ईजी हो जाता है ट्रैक करना उनको। अच्छा इनिशिएटिव है, देखते हैं फ्यूचर में किस तरह से ये कंपनी चल पाती है। Nykaa ने रिवील किया है कि Purplle जो कि ऑनलाइन कॉस्मेटिक रिटेल ब्रांड है जो कि उनकी कॉम्पिटिटर है एंड उन्होंने रेज किए हैं capital at the valuation of $1.1 billion and वो रिसेंटली unicorn भी बन चुके हैं। लाइक Nykaa जो कि अपर क्लास को टारगेट करते हैं, उसी जगह पर Purplle जो कि है मिडिल क्लास को टारगेट करते हैं, लाइक स्मॉल इंडियन टाउन्स को एंड जो कि वैल्यू फॉर मनी को ढूंढते हैं। Nykaa की तरह ये भी खुद के प्रोडक्ट्स लॉन्च करते हैं, ये सेल करते हैं प्राइवेट लेवल को लगा के। नाउ अब देखना होगा कि Nykaa इस सेगमेंट को कैप्चर कर पाता है नहीं कर पाता, क्योंकि Purplle इस सेगमेंट में काफ़ी तेजी से बढ़ रहा है आगे। नाउ अब बात करते हैं MoEngage के बारे में, जो कि customer analytical and cross channel engagement platform है। इन्होंने रिसेंटली रेज किए हैं $77 मिलियन जो कि होते हैं nearly 596 crore in series E funding round में। एंड इसमें जो मेजर इन्वेस्टर्स थे वो हैं Goldman Sachs and B Capital. तो अब फाइनली बात करते हैं Booozie, जो कि एक startup है जो कि लिकर डिलीवर करते हैं एंड ये हैदराबाद का startup है। एंड राइट now उन्होंने कोलकाता में एक सर्विस स्टार्ट करी है कि लिकर वो डिलीवर करेंगे घर पे 10 मिनट्स में। सो जो कि काफ़ी I think बढ़िया बात है। I think 10 minutes में आपको लिकर डिलीवर हो जाएगी अगर आपको ज़रूरत है तो। एंड ऐसा नहीं कि लिकर डिलीवर करने की ये पहली कंपनी है, बट 10 मिनट्स का क्लेम करने वाली ये पहली कंपनी है। नाउ अब देखते हैं कि जो दूर वाली जो प्लेसेस होती हैं, जो कि जैसे कोई शॉप है और वो थोड़ा डिस्टेंस ज़्यादा है, तो उसको किस तरह से कवर अप कर पाते हैं। एंड I think बहुत मुश्किल होता है ये सब 10 मिनट्स का डिलीवरी, because काफ़ी ज़्यादा ट्रैफिक होता है पीक टाइम पे। सो ये कंपनीज क्लेम तो करती हैं, बट जो डिलीवर करने वाले जो पर्सन होते हैं उनके लिए काफ़ी मुश्किल वाली बात होती है। इस हफ्ते की important business and startup news में इतना ही। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपका कोई सुझाव हो प्लीज़ कमेंट में करना मत भूलिए। Please like and subscribe the channel and hit the bell icon ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। तो अगली वीडियोस में मिलते हैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ। धन्यवाद।